शिवरास सरकार में किसान परिशान है प्रदेश की मुख्या शिवरास से हचोहान अपने आपको किसान हितेशी बताते हैं। पर काला पीपल के कोठड़ी गाउं में किसान आत्महत्या करने को मजबूर है। आपको बता दे कि महंगे दामों की कीट नाशक का छड़काव करने के बाद भी अतिवर्शावा पीला मोजैक के हमले से सोयावीन के फसल नहीं बच पाई अब परिशान किसान अपनी लहलहाती खड़ी फसलों पर हल चलाने को मजबूर है कोठडी के किसान राम गोपाल मेवाडा ने बताया कि अतिवर्शावा पीला मोजैक के प्रकोप से खराब हुई तीन एकर फसल पर हल चला दिया साथ ही कहा कि महंगे भाव के कीट नाशक का छड़काव भी किया तकि पीला मोजैक का प्रकोप कम हो सके लेकिन फसल में कोई सुधार नहीं हुआ किसान ने बताया कि हजारों रुपे खर्च कर दी परन्तु फसल को नहीं बचा पाए किसान ने बताया कि सोयाबीन की फसल कटाई वा मशीन में से निकलवाने तक आमदनी से ज्यादा खर्च हो जाएका इसलिए फसल पर हल चलाना ही आकरी रास्ता रह गया क्या चाते ओब अब अब आपको मिला रास्ता एक करन नहीं के मिला क्या करन नहीं नहीं हुए पर भरी खजाय तो खाने आड़ा कौन कहजाते हैं कि शरकार का इंका नहीं करमचारी उनका नहीं कह जाए जो नहीं है खार जी साथ है किसानों का यह भी कहना है कि जन प्रतिनी सी चुनाव के समय वोट मांगने आते हैं परनतों किसान इस समय संकट में है अभी कोई हमारी सुद लेने नहीं आया परिशान किसान ने सरकार से गोहार लगाई है कि नश्ट हुई फसल की राहत राशी दी जाए जिससे वह अपने परिवार का पालन पोशन कर सके किसानों ने शासन प्रशासन को चेतावनी दी है समय रहते उन्हें आर्थिक मदद नहीं मिली तो वहां आत्म हत्या करने के लिए मजबूर हो जाएंगे और को से घृषण मालूई घर में घर भी हमारा बेघर हो गाया है वह अपशल हमारी सारी नस्ट होगी है छोरा-छोरी पालनों मुश्किल है हमारा यह सारी नस्ट होगी एक टानों हिसमें इसका लिए हम दूसरा हम बख्खर चला रही है दूसरी फ़सल का ही मिल जाएगी तो हम बोदेंगे नितो आप सरकार से यास लगाते है कि कईने कई हमें थोड़ा गणा सयोग मिल जाए सरकार का तो हमारा पालन पोसंद हो जाए रात राशे नहीं मिलेगी तो साब मरना पड़ेगा हमें जेर खाना पड़ेगा नि दिया नेटोई यहां की जगे कोई नहीं आके नहीं देखा है और अजी की कि हुआ कहीं लेपे घरोन बाइजा तमने तो हमारे जमिन जागात में बांदा नी तो का बांदा हमारे पट्टा वरे चलते हैं यहां की फचन पूरी तरह से बर्बाद हो गई है बारिष के करण और पला मोजेक नाम की बिमारी पूरी फचल बर्बाद हो गई है अब किसान अपनी फसल को इहां पर न्ष्ट करने के लिए पारेशानी के चलते हैं आज यहां पर हल चला रहे हो क्या नाम को परकार के आपको परेशानी से जूजना पड़ेगा मेरा नाम सिऊचन है मालवी सिऊचन है यह हमारी फसल सारी नश्ट हो गए पूर में बाड में हो गई है और पहले अंकि बीमारी लगी यह मैदाश अधायविन सुखे थे पूर में नेट्वी नश्ट हो गया एक दाना भी निवचा हुआ इसमें यह टेका लिए हम हम आफ रह गोष्ना की गया है किया आपको अभी तक रहात राशी मिली ने मिलिया हमारे संथ मुंद Запाट, मिलिखा आपकी न cough है यहां आपकी आपके बीच में कोई जनपत पो जन्पत पो चाने कोई नेतो कहीं कोलनी त्वार क adapts करे कोई मरायों करने थे हुआने अड़ोज पड़ोज का उने लाला खरो catering रोल्स चाहतय आप seasoning तो यह हमारे साथ किसान सीवचरण जिनकी आँखे आशू से भराई है इनका केना है कि हमने बड़ी उम्मीदों के साथ यहां पर स्वयब इनकी फसल लगाई थी परन्तु अतिवरिष्टी के कारण पूरी फसल बरवाद हो चुकी है अब इनको सरकार से आशे की इनको जल से जल रहत राशी मिले जिससे कि आगे के समय में अपने परिवार का पालन पोसन कर सके संदीब गहलोत खबर मद्वदेश न्यूज काला पीपल काला पीपल से संदीब गहलोत की रिपोर्ट